किसान भाइयों नमस्कार, malwa farm में आपका स्वागत है जी। वीडियो हम बना रहे हैं RK dairy farm पे। आज इन्होंने कुछ गायें यहाँ से सेल करी है मंडी डबवाली से। क्या रेट की गायें सेल करी है, कितने दूध की गायें सेल करी है, उसके बारे में आज का वीडियो रहेगा। इनसे अगर आपने गायें खरीदनी है तो स्क्रीन पे इनका नंबर आ रहा है, इनको कॉल करके गायें खरीद सकते हो। क्या रेट की गायें रहेगी, कितने दूध की रहेगी, उसके बारे में आपको बता देंगे। भाई साहब नमस्कार जी, क्या हाल है जी?
नमस्कार सर जी, बहुत बढ़िया सर।
कितनी गायें मंडी डबवाली से सेल कर रहे हो आज?
आज सर दस गाय का ऑर्डर था, पांच गाय जम्मू जा रही है हमारी और पांच गाय Gujarat जा रही है सर।
ये जम्मू वाली बड़ी गाय है,
जम्मू वाली बड़ी गाय सर।
इनका average rate
Average rate sir 55 से लेके 65 तक।
और Milking एवरेज
Milking सर 20 से लेके 30 तक सर।
और जो छोटी गाय है उनका?
छोटी गाय सर अपनी फोर्टी से लेके 52 50 तक के रेट की है और दूध Milking है उनकी पंद्रह से लेकर अठारह लीटर तक जी।
नए किसानों के लिए क्या मैसेज है जी?
नए किसानों के लिए यही मैसेज है सर, अच्छे फार्म से गाय खरीदें जिसको खुद को नॉलेज हो और अच्छी ब्रीड की गाय खरीदें।
ठीक है जी। ये जो आप गायें भेज रहे हो, रास्ते की और वहाँ तक पहुँचाने की जवाबदारी रहेगी?
सर मैं वह पहले से बार बार हर वीडियो में यही बात बोलता हूँ, हमारा चालीस साल पुराना धंधा है। और रही बात जो हम अपने जैसे हमारे फार्म से हम गाय दे रहे हैं, आ, आ, सरकारी पर्ची साथ में देते हैं, हमारा पक्का बिल देते हैं और हमारी ट्रांसपोर्ट की हमारी जवाबदारी होती है और डॉक्यूमेंट्स की हमारी जवाबदारी होती है। रास्ते में कोई पुलिस वाला, कोई आम इंसान जो हमारे फार्म से गाय खरीदेगा उंगली उठा के पूछ नहीं सकता ये कहाँ से लायो, कैसे लायो, वो सब हमारी जवाबदारी है। हमारा पक्का बंदा साथ जाएगा, दो दिन तबेले पे रुकेगा, गाय छोड़कर फिर वापस आता है।
तो गायें चला दो। ये जो गायें खड़ी है पहले नंबर पे, कौन से ब्यांत की गाय है?
ये फर्स्ट बयान था सर, दूध के दांत बच्ची है अभी, गैब ना सर, जम्मू जा रही है।
गाभन है, कितना दूध निकाल देगी,
ये सर देख आप देख लिए ब्रीड वाली बच्ची है, देखिए इसका बॉडी स्ट्रक्चर कितना अच्छा है, फेस देखिए इसके और इसका लेग स्कोर देखिए।
कितना निकाल पाएगी दूध,
फर्स्ट ब्यांत में सर लगभग ये बीस लीटर दूध करेगी।
और किस रेट पे सेल करी है?
ये सर 53 की दी है। और देखिए अभी दूध के दांत बच्ची है जी, इसका कलर, प्रिंट, बॉडी स्ट्रक्चर, आंचल बावला के बहुत बढ़िया गाय का। और जो किसान ने ऐसी दूध की दांत बच्चियां जो ब्रीड वाली बच्ची पाली है वही उसको पता है ये जब तक ये सैकड़ ब्यांत में बच्चा देगी, ये लगभग सत्तर अस्सी हजार बहुत अच्छा बच्चा तैयार होने वाला सर। ये
सेकंड वाली गायें चला दो जी। वो गायें कौन से ब्यांत में है और दांतों में
वो सेकंड बेतर में सर, दांतों में चार दांत है जी।
कितना दिन डिलीवरी में ले जाएगी अभी,
अभी सर पंद्रह दिन की कच्ची है और दूध सर फर्स्ट ब्यांत में इसने पच्चीस लीटर दिया है आराम से।
और दूध कितना निकाल देगी अब की बार,
अब की बार सताईस अट्ठाईस लीटर दूध करेगी सर।
और किस रेट पे सेल करी है जी?
ये सर सिक्सटी टू की दी है, बासठ हजार की दी है सर।
बासठ हज़ार में।
और देखिए इसकी गाय, गाय की हाइट देखिए, बॉडी स्ट्रक्चर, लेग स्कोर, आंचल बावला बहुत बढ़िया गाय का। और आ, मैं किसान भाई को यही बोलना चाहूँगा, गाय खरीदें और अच्छा बावला, अच्छा आंचल हो, ताकि आंचल इतना क्वालिटी वाला कोई मशीन की जरूरत ना पड़े, जैसे बच्चा भी दूध निकाल सका।
और बॉडी स्ट्रक्चर गाय का आंचल बावला गाय बैठकदार होनी चाहिए जिसकी धुलाई अच्छे से हो जाए। और वही मान लो जो किसान पहली बार गाय ले रहा है, मैं बार बार वही बोलता हूँ, जो खुद को एक्सपीरियंस है, जो पुराना धंधा है, उनसे गाय लेनी चाहिए, वही आपको गाइडेंस दे सकता है।
ये गाय कौन से ब्यांत में है?
ये सर सेकंड ब्यांत में है, दांतों में छः दांत है सर।
दांतों में जी। कितना दूध निकाल देगी?
ये दूध सर फर्स्ट ब्यांत में इसने दिया है लगभग बाईस तेईस लीटर।
अब
अब करेगी सर छब्बीस सताईस लीटर दूध करेगी।
और किस रेट पे सेल करी है जी?
ये सर सिक्सटी थ्री की दी है। और देखिए इसकी गाय की हाइट बहुत बढ़िया है और इसका लेग स्कोर देखिए और कान बान ब्रीड देखिए, गाय की ब्रीड भी बहुत अच्छी है और जेन्युइन रेट है। हमारे फार्म पे ऐसी कोई कस्टमर को गुमराह नहीं किया जाता, जेन्युइन जेन्युइन रेट से गाय दी जाती है। पहले जैसे बोल के ऐसी गाय को अस्सी पचासी या नब्बे बोल के कोई अब नए किसान को गुमराह नहीं किया जाता, क्योंकि हमारा पुराना धंधा, हमको कस्टमर चाहिए, कस्टमर को बना के रखना है। हमें वही पहले बोलता हूँ, गाय बिक्री करना और बचा आ, आ, सेल करना बहुत आसान होता है, ग्राहक को बचा के रखना बहुत मुश्किल होता है सर।
जी गाय कौन से ब्यांत में जी?
ये सर सेकंड ब्यांत अभी, दांतों में सर छः दांत है।
दांतों में।
देख ये सर इसके पंद्रह दिन डिलीवरी के बाकी है सर।
कितने दिन डिलीवरी के रह रहे हैं? और दूध कितना निकाल देगी अब?
सर फर्स्ट ब्यांत में ये क्रॉस गाय है, फर्स्ट ब्यांत में इसने छब्बीस सताईस लीटर दूध दिया है, अभी ये करेगी तीस लीटर आराम से।
और किस रेट पे सेल करी है?
ये सर एक कम सत्तर की दी है सर।
ठीक है जी।
जी, और इसका रेट रेट भी जेन्युइन है, वाजिब है, कम रेट है सर। दूध भी तीस लीटर करेगी। और इसका देखिए ये थोड़ी क्रॉस है, इसको जैसे अभी एक गर्मी का मौसम आ रहा है, पहले वाली वीडियो में हम बताते हैं ऐसी क्रॉस गाय को गर्मी की ठंडी की कोई दिक्कत नहीं, किसी भी मौसम में जाके और मॉइस्चर में आराम से जाके सेट हो जाती है। गाय का हाइट देखिए बहुत बढ़िया है कि उसका बॉडी स्ट्रक्चर अच्छा है, और उसका वजन वजन अच्छा है, गाय का वजन अच्छा होगा, बॉडी स्ट्रक्चर अच्छा होगा तो ही दूध डालती है। और इसके वजन के हिसाब से, बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से गाय जो खाना पीना पाचन करेगी तो दूध फिर ही अच्छा दे, उस दूध दे सकती है।
जी गाय का क्या बैकग्राउंड है जी?
ये सर अभी फर्स्ट ब्यांत है, दो दांत बच्ची है, ब्रीड में थोड़ी सिंगड़ी सिंगड़ी है गाय को, थोड़ी क्रॉस भी है, लेकिन ये फर्स्ट ब्यांत में पंद्रह से लीटर दूध करेगी।
और कितने दूध की है?
जो छोटे किसान है ज़्यादा रेट नहीं लगा सकते और उनको भी फिर भी ये दूध पंद्रह से पंद्रह सोलह लीटर आराम से दूध करेगी। और जो छोटे किसान है ज़्यादा रेट नहीं लगा सकते, तबेले का प्रबंध ज़्यादा अच्छा नहीं है, वो ऐसी गाय खरीद सकते हैं। और ये हमने फोर्टी फाइव में बिक्री की है सर।
कहाँ के लिए बिक्री करी है?
ये सर Gujarat जा रही है,
ठीक है जी।
Gujarat लूनावाड़ा के लिए जा रही है। और देखिए इसका गाय का भाव भी देखिए बहुत कम है, पंद्रह सोलह लीटर दूध भी देगी, गाय का कलर प्रिंट बहुत अच्छा है। और जो मैं किसान रिक्वेस्ट करूंगा, जो ज़्यादा रेट नहीं लगाना चाहते, ज़्यादा बड़ी गाय नहीं लेना चाहते, ज़्यादा प्रबंध अच्छे नहीं उनके गाय संभालने के जिनके पास नहीं है, जो वो ऐसी गाय हमारे पास भी ऐसी गाय भी अवेलेबल रहती है। और मैं किसान भाइयों को यही बताना चाहूँगा, जैसे हमारे पास डेली ऑर्डर आते रहते हैं गाय के, जिनको छोटी गाय लेनी है फोर्टी से फोर्टी पंद्रह सोलह लीटर वाली, और बड़ी हमारे पास फोर्टी फाइव से फोर्टी से लेकर लगभग अस्सी नब्बे लाख तक की, एक बीस तक की गाय अवेलेबल रहती है। और जैसे हम गाय किसान को पहले पूछते हैं उनके पास सुविधा कैसी है संभालने की, और उसका बजट क्या है, और उसका पहले हम किसान को ये देखते हैं उसके पास सुविधा है, उसी हिसाब से उसको गाय दी जाती है। और जो भी किसान भाई हमारी वीडियो देख रहे हैं उनका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और लास्ट में यही कहना चाहूँगा, जो आदमी खुद एक्सपीरियंस वाले हैं, पुराना धंधे वाले हैं, उनसे ही गाय खरीदो, वही आपको अच्छी गाइडेंस दे सकते हैं। और हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।